तो हमने जैसा कि लास्ट वीडियो में आप से डिस्कस किया था कि पाइखन प्रोग्राम में जो कंड्रोल स्टेट्मेंट होता है उसमें पॉर्डूप का युज हम कैसे करते हैं आज हम एक question पर discussion करेंगे एक program बनाएंगे हम जो की event या odd number चेक करने के लिए होगा कि दिया हुआ given number odd number है या even number है तो उसके लिए चलिए हम प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं तो जैसा की पाइखल में पता है कि हमें starting से ना हमें कोई फाइल इंक्लूट करनी पड़ती है ना हमें data type बताना पड़ता है अगर हम यूजर के थ्रोंस में input देना चाहते हैं तो उसके लिए हमें सिंपल सा syntax ना होता है तो हम लिखेंगे a is equal to in कि इंपूर कि एंटर नामबर कि अब चुक्य हम प्रोग्राम बना रहे हैं या और नमबर चेक करने का तो हम इसमें सबसे पहले अपनी कंडिशन लगाएंगे और इस कंट्रोल सेट्मेंट में हमारी कंडिशन लगी कि इस तो हम यहां आखान कि इस तो हम वद्ट हैं नाम र dove से थाखण लगी कि इस सबसिते हैं ट앙 आ चुक्य हले लग जब्यार सेस्ट लगी कि इस तो फप्वेट्ट बनलिछी कंडिशन लगी कंडिशन लगी6 कंडिशन, लगी ह Naw प्रिंट गिवर नंबर इस और तो इस प्रोग्राम में हमने क्या है हमें क्यों लिया क्यों कि हमें पता है कि यहां पे जो बैल्यू आएगी उसका डेकर हमारा इंटीजर होगा निम्री क्याली होगी तो इसलिए हमने इंट ही इंपुट का यूज में किया है यूजर के फ्रोगर कराने के लिए अगर अगर गखना अब यूद आपने और वाल्गर जो नमबर और होगा हमारा जूद अदिया हुआ नमबर और होगा